आज लूफी का बर्थडे है और आज ही के दिन इंडिया में cartoon network पर one piece का हिंदी डब रिलीज़ भी हुआ है। तो देखते हैं कि हिंदी डब कैसा रहा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किस कैरेक्टर को किस voice artist ने वॉइस दी है। तो लूफी को वॉइस दी है वैभव ठाकरे ने।
ठीक है, देखते हैं अब आगे और क्या होगा।
और इन्होंने ऑलरेडी One Piece के live action में भी लूफी को वॉइस दी थी। और अगर तुमने one piece live action Hindi में देखा होगा तो तुम्हें पता ही होगा कि उन्होंने कैसी डबिंग करी थी, क्योंकि मैंने सिर्फ जापानीज़ में देखा था, सॉरी। बट फिर भी मुझे लगता है कि उन्होंने अच्छी डबिंग करी थी one piece anime को देखने के बाद। और निको रॉबिन को वॉइस दी है प्रगति कोठारी ने।
ठीक है मैम।
रॉबिन।
और मुझे लगता है कि मुझे रॉबिन की वॉइस पसंद आई है, रॉबिन के साथ उसकी वॉइस जच रही है। और नामी को वॉइस दी है यशस्वी ने, सॉरी अगर मैंने नाम गलत ले लिया हो तो।
आगे बढ़ते रहना होगा, हवाएं तेज हो रही है। हद हो गई यार।
और मुझे लगता है कि नामी की वॉइस नामी के साथ जच नहीं रही थी, मुझे नामी की वॉइस पसंद नहीं आई है सिर्फ, बाकी सबकी तो वॉइस फिर भी ठीक है, बट नामी की वॉइस ज़्यादा जची नहीं है। और हमारे प्यारे प्यारे चॉपर को वॉइस दी है निकिता लोखंडे ने।
Oh no, वो आ रहे हैं।
चॉपर की वॉइस जितनी जापानीज डब में क्यूट लगती है ना, उतनी तो नहीं है इसमें क्यूट हिंदी डब में, बट मुझे चलेगा क्योंकि कोई बात नहीं, हिंदी डब में इतना चलता है, लेकिन और क्यूट होती तो और मज़ा आता। और ज़ोरो को वॉइस दी है इस ठाकर ने, और मुझे लगता है कि ज़ोरो की भी वॉइस ठीक है मेरे हिसाब से एट आउट ऑफ टेन।
तुम्हारी पसंद काफी अच्छी है, वरना खून की खुशबू वाला परफ्यूम आखिर कौन लगाता है?
और उसोप को वॉइस दी है केट हांदा ने, अब पता नहीं कि इनका नाम मैं सही ले रही हूँ, अगर नहीं ले रही हूँ तो सॉरी।
आप सबने अभी अभी देखा कि इस तलवार की धार कितनी तेज है।
और उसोप जब वो बाजार में बैठ के एडवर्टीजमेंट कर रहा है तो वहाँ पे तलवार का भी जो नाम है ना वो उसी में रखा गया है जो असली है, उसको हिंदी ट्रांसलेट नहीं किया गया है जो ऑलमोस्ट सभी हिंदी डबिंग में होता है। तो यहाँ पे भी ये चीज़ अच्छी लग रही है कि जब वो, जब वो मेंढक का तेल के लिए प्रचार कर रहा है ना तो उसकी वॉइस भी अच्छी लग रही है वहाँ पे। तो सांजी को वॉइस दी है वैभव देव ने। तो इतना कह सकती हूँ कि सांजी की वॉइस हमें इतनी सुनने को नहीं मिली है क्योंकि फिलर एपिसोड था और वानो में आते ही ये लोग बिखर भी गए थे, तो इतना देखने को नहीं मिला है सांजी की वॉइस, लेकिन जितनी मैंने सुनी है उस हिसाब से ठीक ही थी सांजी की वॉइस भी। लेकिन उसने नामी सैन नहीं बोला, उसने नामी सैन बोला, ये गलत किया उसने।
मेरी जान भी हाजिर है नमी से।
और ओतामा को वॉइस दी है महिमा ने, और मैं कह सकती हूँ कि जितनी क्यूट उसकी वॉइस होनी चाहिए थी ना वो वहाँ पे क्यूट थी।
जब कोजू की फैमिली वापस आएगी तो तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा।
उसका बड़े भैया तो बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा है जहाँ पे वो बड़े भैया बोल रही है। और ब्रुक को वॉइस दी है विदित कुमार ने, और मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा मुझे ना ब्रुक की ही वॉइस पसंद आई है। और जो उसका ओहो करने वाला जो डायलॉग है ना, अब मैं सही नहीं कर सकती।
यो,
क्या कहते हो, मैं भी पकड़ ही लूं क्या?
बट वो एकदम सेम सेम वॉइस मुझे लगती है कि वो जापानीज डब वाला ही तो नहीं लगा दिया उन्होंने, लेकिन नहीं, वो वॉइस हिंदी डबिंग थी और ब्रुक की वॉइस सबसे बढ़िया थी भाई। मेरे लिए ब्रुक की वॉइस सबसे बढ़िया मुझे लगी है। तो ये तो बात हो गई voice artist के बारे में, लेकिन अब बात करते हैं कि हिंदी डब कैसा था। तो हिंदी डब ना ओवरऑल बहुत अच्छा था, क्योंकि सभी शब्दों को ना हिंदी में ट्रांसलेट करके नहीं दिया गया हमें। जैसे कि गम गम एलिफेंट गन, इसको हिंदी में बदल के गम गम हाथी बंदूक नहीं रखा गया है, सेम एग्जैक्ट रखा गया है। क्योंकि हिंदी डबिंग में क्या होता है, टेक्स्ट के नेम बदल देते हैं, जैसे कि जे जे के में हुआ था, बट यहाँ पे नहीं बदला है। और शॉर्ट्स के नेम और जितनी भी यहाँ पे चीज़ें यूज़ हो रही हैं उनको भी रखा गया है कि हिंदी डब में इंग्लिश में ही रखा गया है। लेकिन अगर लुटेरा का बादशाह की जगह किंग ऑफ पायरेट्स रखा जाता तो मैं और ज़्यादा खुश होती। इस चीज़ को नहीं बदलना चाहिए था, बाकी किसी भी चीज़ को बदल देते, इस चीज़ को नहीं बदलना चाहिए था, हिंदी में इसको सेम रखना चाहिए था। Cartoon network पे आ रहा है तो सेंसरशिप तो लगनी पड़ेगी, क्योंकि One Piece में खून खराबा है और मार धाड़ हो रही है। तो यहाँ पे अगर तुम देखोगे कि ज़ोरो की जो फाइट हो रही है वहाँ पे सेंसरशिप लगी है, ऑलमोस्ट पूरी फाइट ही यहाँ पे कट हो गई है। और कुछ जो वेयरिंग है नामी की और बोआ हैंकॉक की, उसको ना सेंसरशिप नहीं करा गया, उसको कट नहीं किया गया है, लेकिन सिर्फ बाथिंग सीन्स को जो है कट किया गया है, ऑलमोस्ट सेंसरशिप कम है। तो आगे के एपिसोड्स में पता चलेगा कि ये कितना सेंसरशिप का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन फिर भी ये कम था। तो रही बात पेसिंग की, तो आज छः एपिसोड्स टोटल आए हैं, जिनमें से चार कैनन एपिसोड्स हैं और दो फिलर एपिसोड्स। और इनमें से सेंसरशिप्स को हटाने के बाद और जो ओपनिंग है और एंडिंग है उसको कट करने के बाद टोटल पाँच एपिसोड्स बचते हैं, क्योंकि जो एंडिंग है और जो इंट्रो है ना वो एपिसोड्स के एकदम स्टार्टिंग में आया था और एपिसोड के एकदम लास्ट में आया था, बीच में और बार-बार एंडिंग और ओपनिंग नहीं दिखाई गई है, जिस वजह से बहुत कट हुआ है और ऑलमोस्ट छः एपिसोड्स को पाँच एपिसोड्स में कट कर दिया गया है और दो घंटे में ये एपिसोड्स ख़त्म हो गए थे। तो ओवरऑल हिंदी डबिंग अच्छी थी One Piece की, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है जब इसको न्यू ऑडियंस देखेगी ही नहीं, क्योंकि बिगनिंग से इसको नहीं दिखाया गया है, वानो आर्क से शुरू किया गया है, तो न्यू ऑडियंस को तो कुछ समझ ही नहीं आएगा, तो One Piece ऑडियंस गेन कैसे करेगी। तो अगर तुम ऑलरेडी One Piece को देखते हो तो तुम सपोर्ट करो और लोगों तक इसको शेयर करो ताकि लोग देखें और One Piece को सपोर्ट मिले और हिंदी डबिंग और भी बढ़े यार, अच्छे से आए, बिगनिंग से आना शुरू करे, ईस्ट ब्लू से शुरू हो जाए One Piece. तो ओवरऑल मुझे तो हिंदी डब काफ़ी ठीक लगा है, लेकिन अगर इन्होंने शुरुआत से शुरू किया होता तो ज़्यादा अच्छा लगता, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं, तुम भी देख ही लो और कमेंट करके तुम बताना कि तुम्हें कैसा लगा है One Piece का हिंदी डब। सिर्फ हिंदी डब के बारे में बताना प्लीज़, ये मत बोलना कि वानो आर्क से शुरू किया है तुम्हें पसंद कैसे आ सकता है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, तुम देखो और अगर क्या पता तुम्हारे देखने की वजह से ऑडियंस गेन हो तो Cartoon Network लेके भी आए। Bye bye.